Hello friends, welcome back to my YouTube channel Madhu ki Pathshala. आज के इस वीडियो में htet 2021 का जो पेपर था उसका हम कॉमन इंग्लिश का पोर्शन करने वाले हैं। तो कॉमन इंग्लिश में जो भी आपको रूल्स अप्लाई करने हैं वो सारे मैं डिटेल के साथ बताऊंगी। बाकी जो ऑप्शन रह जाते हैं उनको भी हमने अच्छे से देखना है ताकि अगर कभी नेक्स्ट में हमारे पास वो वर्ड हमारे काम ना आ जाए। तो चलिए हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए हमारा पहला क्वेश्चन है इसमें जो फोर्टी सिक्स्थ बनेगा थर्ड पोर्शन के अकॉर्डिंग, जैसे पहले सीडीपी आया, फिर हिंदी आया, फिर हमारा इंग्लिश का पोर्शन आया है, उसके अकॉर्डिंग फोर्टी सिक्स्थ क्वेश्चन है, choose the correct option, transformation from simple sentence to complex sentence. हमने क्या करना है, सेंटेंस को ट्रांसफॉर्म करना है। पहले सिंपल में दिया हुआ है, बनाना क्या है, कॉम्प्लेक्स। तीन तरह की ही मोस्टली फॉर्म हमारे पास होती है, सिंपल होता है, कंपाउंड होता है और कॉम्प्लेक्स होता है। इससे रिलेटेड आपको एक या दो क्वेश्चन ज़रूर से ज़रूर मिलेंगे। इस टॉपिक को बहुत अच्छे से कर लेना। जो वीडियोस हैं वो भी मैंने इसके ऊपर बनाई हुई हैं, वो भी आप गो थ्रू कर सकते हो। सेंटेंस क्या है, a lost moment is lost forever. ठीक है, सिंपल जो है ये हमारे पास है। कॉम्प्लेक्स अगर हम बात करते हैं तो उसके अंदर हमारे पास क्या बनता है, जैसे कि एक अलग तरीके का सेंटेंस उसमें जोड़ दिया जाता है जो डिपेंडेंट होता है। ठीक है, और जो कंपाउंड रहते हैं उसके अंदर दो इंडिपेंडेंट सेंटेंसेस होते हैं जो एंड और यानी कि कंजंक्शन के साथ जोड़ दिए जाते हैं। तो क्या है ऑप्शन हमारे पास, a moment which is lost is lost forever. अब देखो which is lost, ये हमारे पास एक ऐसा सेंटेंस है जो इसके बीच में आया हुआ है। अगर हम इसको हटा दें, a moment is lost forever, तो ये एक सिंपल सेंटेंस बनता है। और which is lost जो है अगर हम उसमें जोड़ देते हैं तो ये एक डिपेंडेंट है। किसके बारे में बात हो रही है, which is lost, कौन सा लॉस्ट हुआ था, जो मोमेंट लॉस्ट हुआ था। तो इस तरीके से एक डिपेंडेंट सेंटेंस को हमने क्या कर देना है, उसके अंदर ऐड कर देना है। तो हमारे पास ऑप्शन तो वन रहेगा, नो डाउट, ऑप्शन हमारे पास फर्स्ट आ गया, लेकिन हमने बाकी चेक कर लेने हैं कि कहीं पॉसिबिलिटीज तो नहीं है। A lost moment is forever lost. अब देखो इसमें सिंपल हमारे पास क्या आया है, ये सिंपल सेंटेंस बन रहा है, ना तो हमारे पास कोई कंपाउंड है यानी कि कंजंक्शन है, ना ही कोई जो है डिपेंडेंट सेंटेंस इसमें दिया है। Forever a lost moment is lost, no moment is lost forever. तो इस तरीके से हमारा ए ऑप्शन जो रहता है वो करेक्ट जाता है। नेक्स्ट भी हमारे पास सेंटेंस से ही रिलेटेड ऑप्शन, अ, क्वेश्चन है, choose the correct option, transformation of sentences simple to compound. अब हमें क्या करना है, सिंपल से कंपाउंड बनाना है। तो आपको समझ आ गया होगा ये टॉपिक कितना इंपॉर्टेंट है आपके लिए। He must work hard to make up for the lost time. अब ये सिंपल दिया हुआ है, देखिए कोई भी कंजंक्शन इसके अंदर ऐड नहीं है अभी, लेकिन हमने उसके अंदर ऐड करनी है। ठीक है, ही मस्ट वर्क हार्ड, उसको हार्ड वर्क करना है to make up for the lost time, है ना, जो भी लॉस्ट टाइम था उसको दोबारा से ठीक करने के लिए। He must work hard, cover the lost time. अब इसमें सिर्फ कॉमा लगाया है, कॉमा से काम हमारा चलेगा नहीं। Making up for the lost time, he must work hard. ये हमारे पास क्या हो गया, ये कॉम्प्लेक्स के फॉर्म में ज़्यादा जा रहा है, इसलिए हम इसको भी चूज़ नहीं करेंगे।
He must work hard and make up for the lost time. अब इसमें हमने कंजक्शन को ढूंढना था, हमने कंजक्शन को ढूंढ लिया। अब ही मस्ट वर्क हार्ड ये एक अलग सा सेंटेंस हमारे पास है और make up for the lost time ये हमारे पास अलग सा सेंटेंस है और दोनों सेंटेंसेस को हमने किससे जोड़ दिया है, एंड के साथ जोड़ दिया है। तो थर्ड हमारे पास क्या आ जाएगा, सही ऑप्शन आ जाएगा, he must work hard and make up for the lost time. और नेक्स्ट क्या दिया था, working hard will make up for the lost time. ये भी हमारे पास किसमें चला जाएगा, सिंपल सेंटेंस में चला जाएगा, जहाँ पे ये जो है ये एक वर्ब का काम कर रही हैं, वर्ब है लेकिन जैसे सब्जेक्ट का काम कर रही हैं जो जेरेंड के साथ चला जाता है या आप कहिए, अ, जो पार्टिसिपल होते हैं उनकी फॉर्म्स में जो है ये इंक्लूड हो जाता है, लेकिन हमने उसके साथ जाना नहीं है अभी। फिलहाल हम बात कर रहे हैं सेंटेंसेस की, तो सेंटेंसेस में हमारे पास क्या आएगा, he must work hard and make up for the lost time, that is a compound sentence. Next हमारे पास है select the correct conjunctions for the blanks. अब कंजंक्शंस हमें हमारे लेनी है जो सेंटेंसेस को जोड़ने में हमारी हेल्प करती हैं। He will come, sorry we will come dash it rains dash not. अब ऑप्शंस हमारे पास हैं if and. अब देखिए वी विल कम, अब इसने बोल दिया कि हम आएँगे, लेकिन ऑब्वियस सी बात है आगे कंडीशन तो ये डाल रहा है, इफ वाली कंडीशन इसमें हो सकती है, लेकिन इट रेन्स अगर बारिश होती है डैश नॉट और नहीं होती है, तो यहाँ पे एक चीज़ होगी ना, या तो बारिश होगी या नहीं होगी, तो एंड के साथ तो हम जा ही नहीं सकते। एंड तो क्या करता है, दोनों ही चीज़ों को लेकर चलता है, लेकिन लेकर हमें जाना नहीं, दोनों में से एक को चूज़ करना है। इवन बट और ईदर एंड का फिर हमारे पास ऑप्शन खत्म हो जाता है, क्योंकि कंडीशन की अगर बात कर रहे हैं तो कंडीशन में इफ़ आता है या वेदर आता है। वेदर को हम इफ़ भी लिख सकते हैं, और इसमें हमारे पास और भी है, और जो होता है ऑप्शन के लिए यूज़ किया जाता है, या तो आप ये चूज़ करो या आप ये चूज़ करो, दोनों में से कोई एक को हमें चूज़ करना होता है। ठीक है, तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही रहेगा, वेदर और और। ठीक है, वी विल कम इफ़ और वेदर इट रेन्स और नॉट, बारिश होती है या नहीं उसके हिसाब से हम तय करेंगे। Choose one word substitution for the following. अब आप जो हैं इसके अकॉर्डिंग अपने, अ, जो भी टॉपिक आ रहे हैं वो मार्क करते चले जाना, साइड बाय साइड लिखते जाना कि मुझे कौन सा टॉपिक करना है कॉमन पोर्शन के लिए। ठीक है, choose one word substitution for the following. A word spelled and pronounced similar but differing in meaning. एक वर्ड है जो स्पेल्ड किया गया है, प्रोनाउंस किया गया है सिमिलर, किसी दूसरे वर्ड के साथ सिमिलर है प्रोनाउंसिएशन में भी और स्पेलिंग में भी, बट डिफरिंग इन मीनिंग, लेकिन मीनिंग क्या होगा उसका, डिफर होगा। ठीक है, और वो हमारे पास क्या होते हैं, होमोनिम्स होते हैं। क्या होते हैं, होमोनिम्स। एंटोनिम्स एक दूसरे के अपोजिट हो जाएँगे, सिनोनिम सेम हो जाएँगे, और स्यूडोनिम जो होता है वो किसी एक कोई नाम है उसका कोई दूसरा नाम अगर हम यूज़ कर रहे हैं तो उसके लिए स्यूडोनिम यूज़ किया जाता है। लिटिल सिमिलर टू सिनोनिम आप कह सकते हो, पर स्यूडोनिम अलग ही रहता है, इसलिए होमोनिम हमारा क्या आ जाएगा, करेक्ट आंसर आ जाएगा। ठीक है, homonym is the correct answer.
नेक्स्ट है change the following sentences into reported speech by choosing the correct option. बहुत ही इंपॉर्टेंट रहते हैं रिपोर्टेड स्पीच के क्वेश्चंस हमारे पास, आपको मिलेंगे ही मिलेंगे, एक दो भी मिल सकते हैं, ठीक है। तो इसलिए रिपोर्टेड स्पीच भी आपको बहुत अच्छे से करके जाना होगा। क्या दिया हुआ है, if you want to smoke you will have to go upstairs. अगर तुम्हें स्मोक करना है चाहते हो तो तुम, तुम्हें कहाँ कहाँ जाना पड़ेगा, अपस्टेयर्स, ऊपर जाना पड़ेगा सीढ़ियों से। एंड सेड द लैंडलॉर्ड, ये किसने कहा, लैंडलॉर्ड ने। तो अब देखिए इसमें हमारे पास क्या है, ये कोई यूनिवर्सल ट्रुथ तो है नहीं जिसमें हमारे पास सेंटेंस के जो, अ, टेंस होते हैं वो चेंज नहीं होंगे, है ना, ऐसा तो है नहीं। और यहाँ पे सेड भी आया हुआ है, सेड आया है तो इसका मतलब टेंस हमें चेंज करने पड़ेंगे, प्रेजेंट टू पास्ट है या पास्ट टू पास्ट परफेक्ट होता है। तो ऑप्शन हमारे पास क्या है, चेंज करने का ही है दोनों ही जगह। तो क्या लिखेंगे, और इसमें मैं आपको एक सजेशन ज़रूर दूंगी, आप रूल्स लगाइए लेकिन आप ऑप्शंस को देखते हुए रूल्स लगाना वहाँ पे, क्योंकि htet में जब भी आपको रिपोर्टेड स्पीच या एक्टिव पैसिव वॉइस मिलती हैं वो इस तरीके से कंफ्यूजिंग दी होती हैं कि आपका रूल वहाँ पे समटाइम्स एप्लीकेबल नहीं होता, ठीक है। आप उनके रूल्स के अकॉर्डिंग चलोगे तो उनका रूल क्या है उसमें समटाइम्स थोड़ा एक दो चीज़ें मिसिंग कर देते हैं वो, या एक दो चीज़ें ऐड कर देते हैं। तो just go with correct option, पहले ऑप्शन चेक कर लेना आप, इसमें करेंगे तो आपको थोड़ा और समझ आएगा। द लैंडलॉर्ड टोल्ड हिम, अब देखो जो ये है पोर्शन, द लैंडलॉर्ड सेड, तो क्या बनेगा, द लैंडलॉर्ड, या तो सेड ही रखेंगे हम इसको या टोल्ड लिखेंगे हम, ठीक है। वो किसको कह रहा है, अपने किसी, अ, टेनेंट को ही कह रहा होगा, तो हिम लिख दिया, ठीक है। हम कॉमन जेंडर के लिए हिम जैसे मोस्टली ले लेते हैं, हर भी होता है तो भी कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे। तो टोल्ड हिम वाला ऑप्शन चल जाएगा, यहाँ पर भी टोल्ड हिम है, सेड वाला भी चल जाएगा, सेज वाला नहीं चलेगा, इसलिए हम इसको कैंसिल कर देते हैं। एक ऑप्शन तो हमारा निकल गया। उसके बाद अब क्या है, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा को दैट में चेंज करेंगे, यहाँ पे दैट है, यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, ठीक है। चलिए ये तीनों में से ऑप्शन हमारे पास अभी तक तो चल रहे हैं। अब if you want to smoke, अब देखो कई बार है ना बच्चे ये सोच लेते हैं दैट और इफ इकट्ठे नहीं आते तो वो कंफ्यूज हो जाते हैं, पर अगर सेंटेंस में ही इफ दिया हुआ है ना तब हमें लगाना पड़ेगा। अगर हमारे पास क्वेश्चन वाले सेंटेंसेस होते हैं वहाँ पे हम क्या करते हैं, कॉमा इन्वर्टेड कॉमा को इफ में चेंज करते हैं, ना कि दैट में। तो बी केयरफुल अबाउट दैट। तो if you want to smoke, तो इफ तो हमने लगा दिया, ठीक है, इफ यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे तीनों पे है। अब यू को चेंज करेंगे उस आदमी के अकॉर्डिंग या उस पर्सन के अकॉर्डिंग जिसको लैंडलॉर्ड कह रहा है, तो वो इसने क्या माना है, हिम माना है ना ऑब्जेक्ट में, तो आप क्या लेंगे उसकी जगह, ही लेंगे। यू जो चेंज हो जाएगा तो ही आ जाएगा, ही यहाँ पे भी है, यहाँ पर भी है। अब वांट की हमने क्या करनी है, सेकंड फॉर्म बनानी है, क्योंकि यह फर्स्ट फॉर्म है, तो वांट का क्या बनेगा, वांटेड। तो यहाँ वांट्स हैं, देखो ऑप्शन खत्म। यहाँ पे वांटेड है, ये जा सकता है। अब यहाँ पे क्या आ गया, वुड वांट है, ये भी ऑप्शन खत्म। आपको इससे आगे जाने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। तो हमारे पास सेकंड ऑप्शन क्या आ गया, करेक्ट आ गया। फिर भी आप तसल्ली के लिए देखना चाहते हो तो देख लो कि if he wanted to smoke he he will लिखा हुआ है यहाँ पे, तो ही का विल जो है हम अलग कर लेंगे और विल को किसमें चेंज कर देंगे, वुड में, ठीक है। तो would have to go upstairs. तो ये हमारे पास सेकंड हर तरीके से जो है इसका करेक्ट ऑप्शन बन रहा था, तो सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो गया। नेक्स्ट हमारे पास भी रिपोर्टेड स्पीच का है। देखिए मैं कह रही थी ना आपको कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है हमारा रिपोर्टेड स्पीच। देखिए क्या है, change the following sentences into reported speech by choosing the correct option. We are waiting for the school bus, said the children, it's late again. अब यहाँ पे बच्चे क्या कर रहे हैं, एक तरीके से आप कंप्लेंट भी समझ सकते हो, बता भी सकते हैं वो, उस तरीके से भी समझ सकते हो, डिपेंड करता है ऑप्शन क्या है। द चिल्ड्रन टोल्ड, ठीक है, बच्चों ने कहा। सेड तो उसमें नहीं रहेगा क्योंकि उन्होंने कहा इसमें द चिल्ड्रन सेड, ठीक है, सेड भी ले लेकर चल सकते हैं। किसको कहा, अभी इसके अंदर ऑब्जेक्ट मिसिंग है, अगर ऑब्जेक्ट मिसिंग है तो पॉसिबिलिटी इसकी भी हो सकती है। कंप्लेंट है, कंप्लेंट है, ठीक है, तो यहाँ पे दोनों की ही चारों ऑप्शन हमारे पास हम लेकर चलें, ठीक है। अब उसने कंप्लेंट किया, टोल्ड किया, किसको कहा कि दैट लगाते हैं कि नहीं लगाते, दैट इसमें नहीं है तो ये ऑप्शन हमारे पास चला गया, दैट इसमें भी नहीं है हमारे पास, ठीक है, ये भी हमारे पास चला गया, ठीक है, इसमें हमारे पास दैट है, इसमें भी हमारे पास दैट है, तो दो ऑप्शन हमारे पास निकल गई। ये बहुत अच्छी बात रहती है जब अगर आप ऑप्शन को इस तरीके से चूज़ करके अगर आप क्वेश्चन सोल्व करते हो तो उसमें आपको ईजी रहता है एक करेक्ट ऑप्शन पाने का भी और कंफ्यूज ना होने का भी। तो दो ऑप्शन हमारे चले गए, अब रह गए दो, इनमें से हमें चूज़ करना है। द चिल्ड्रन कंप्लेंट दैट, उसके बाद वी आर को चेंज करेंगे चिल्ड्रन के अकॉर्डिंग तो क्या आ जाएगा, they are आ जाएगा, दे वर हो जाएगा। आर को किसमें चेंज करेंगे, पास्ट में, तो दे वर हो गया, तो दे वर यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, ठीक है। For the school bus, they were waiting for the school bus, they were waiting for the school bus, इन दोनों में ही हमारे पास आ रहा है। Said the children it's late again, अब इट इज़ लेट अगेन है इसके अंदर क्योंकि ये प्रेजेंट में था, तो हमें क्या करना है, इट वॉज लेट अगेन करना पड़ेगा। तो इट वॉज लेट अगेन यहाँ पे है, इट इज़ लेट यहाँ पे था, तो ये गलत हो गया, ऑप्शन हमारे पास थर्ड जो है वो करेक्ट चला जाएगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, change the voice from active to passive, choose the right option. अब इसमें हमारे पास एक्टिव टू पैसिव हमें चेंज करना है, obviously this is also very important topic for HTET. तो we shall discuss the question tomorrow in the meeting, ये हमारे पास सेंटेंस दिया हुआ है। तो इसमें क्या करना है, सब्जेक्ट को ऑब्जेक्ट बनाना है, ऑब्जेक्ट को क्या करना है, सब्जेक्ट बनाना है। तो ये क्या हुआ, सेल डिस्कस, डिस्कस हमारे पास क्या हो गई, इसकी वर्ब हो गई। तो द क्वेश्चन को हम उठाएंगे, द क्वेश्चन, ये वी विल लिखा हुआ है तो ये गलत हो गया, वी शैल लिखा है गलत हो गया, द क्वेश्चन हमारे पास आ गया, ठीक है, द क्वेश्चन. अब द क्वेश्चन थर्ड पर्सन है तो थर्ड पर्सन के साथ हम क्या लगाते हैं, विल लगाते हैं, ठीक है। ये शेल लिखा हुआ है, शेल की जगह क्या लगेगा, विल लगेगा, तो विल हमारे पास क्या हो जाएगा, will be.
ठीक है, विल बी हमारे पास है और यहाँ पे क्या है, शेल, तो ये ऑप्शन भी गलत हो गया, हमारे पास फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो गया। ठीक है, will be discuss tomorrow in the meeting. इस तरीके से आप ऑप्शन निकालेंगे तो ईजी भी रहेगा और जल्दी भी पेपर कर सकोगे। तो choose the option which, which has error in it. ठीक है, हमें निकालना है कि किस पोर्शन में हमारा एरर है। We should tell to him exactly what happened there. ठीक है, वी शुड, ठीक है, अ, हमारे पास सब्जेक्ट आया, वर्ब आई, ठीक है, अ, helping verb, then tell me, you should tell me, तुम्हें मुझे बताना चाहिए। तो टू हमारे पास इसमें एक्स्ट्रा लगा हुआ है, एग्जैक्टली, um, व्हाट happened there, कि एग्जैक्टली हुआ क्या था वहाँ पर, तो इसलिए हमारे पास टू क्या है इसके अंदर एक्स्ट्रा लगा हुआ है, तो टू हमें नहीं लगाना चाहिए था, तो एरर हमारे पास किसमें आ गया, बी पोर्शन में आ गया, तो आंसर भी हमारे पास टू मिल गया। कई बार है ना ऑप्शन आपको इस तरीके से दे देता है कि एक दो तीन चार, और यहाँ पे जैसे, अ, ए बी सी डी यू करके दे देगा वहाँ पे, तो आप एक थोड़ा सा ध्यान रखना कि टू के साथ कई बार बी नहीं आता, टू के साथ कई बार सी आ जाता है, ठीक है, तो उसके लिए भी आप केयरफुल रहेंगे। Select the correct preposition, preposition हमें निकालनी है to fill in the blanks. Preposition निकालो, they live dash the same roof. ये बहुत ही इजी क्वेश्चन है और ये आप कॉमन लैंग्वेज में बहुत यूज़ कर रहे हो, ठीक है। तो they live under the same roof, under आ जाएगा हमारे पास इसके अंदर सही ऑप्शन अंडर, ठीक है, प्रेपोजिशन आई। अब लिव इन अलग रह गया कि लिव इन उसके अंदर रहना, बिफोर उससे पहले, आफ्टर बाद में, अंडर एक ही छत के नीचे रहना, तो वो हमारे पास under correct option. Select the correct meaning of the underline phrasal verb. अब यहाँ पे क्या करना है, फ्रेजल वर्ब का मीनिंग निकालना है। I can not make out the meaning of this verse. Make out मतलब कोई चीज़ का मीनिंग समझना, या आप कह सकते हो कि माइंड प्रिपेयर करना, ठीक है, तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं। तो I can not make out, अब जो मेक आउट है यहाँ पे फर्स्ट फॉर्म के साथ जो है आप कह सकते हो यहाँ पे एक अलग वर्ड इसने यूज़ कर लिया है, तो मोस्टली हमें जाना किसके साथ है, फर्स्ट फॉर्म के साथ ही जाना है। अब यहाँ पे डिस्कवरी तो आपकी फॉर्म है ही नहीं, वर्ब है ही नहीं, तो डिस्कवरी का तो ऑप्शन यू भी गलत हो गया भाई, ठीक है। रीडिंग भी फर्स्ट फॉर्म नहीं है, यू भी इसका गलत हो गया। अब यहाँ पे बचे सिर्फ दो, अंडरस्टैंड एंड स्टार्ट। तो I can not understand the meaning of this words और I can not start the meaning of this work. तो स्टार्ट तो हो नहीं सकता, इसका मतलब यही है मेक आउट करना माइंड को, तो वो क्या करना, अंडरस्टैंड करना, तो इसलिए मैं अंडरस्टैंड नहीं कर पाया the meaning of the this words, तो अंडरस्टैंड हमारे पास क्या आ जाएगा, करेक्ट मीनिंग आ जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास है choose the correct form of the tense in given, uh, given in the option. हमें टेंस निकालना है इसके अंदर सही से, ठीक है। Uh, she play the sitar since six o'clock this morning, he just stop. अब देखो सिंस और फॉर हमारे पास जब भी आते हैं, सिंस और फॉर जब भी आते हैं तो हमारे पास क्या होता है, परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस होता है। क्या होता है? Perfect continuous most of the cases में। वैसे हम परफेक्ट भी यूज़ करते हैं, लेकिन ऑप्शन हमारे पास ज़्यादातर हम परफेक्ट कंटिन्यूस को ही प्रेफर करते हैं, तो इसलिए हमारे पास परफेक्ट कंटिन्यूस जाना चाहिए। अब किसमें है, प्रेजेंट में है, पास्ट में है, ऑप्शन पर डिपेंड करेगा भाई। She playing नहीं हो सकता, वॉज प्लेड नहीं हो सकता, हैज़ बीन प्लेइंग हो गया, have been playing हो गया। और शी के साथ क्या लगता है, हैज़ लगता है क्योंकि सिंगुलर है, तो हैज़ बीन प्लेइंग हमारे पास जाएगा, have been तो जाएगा नहीं, ठीक है। और ही जस्ट स्टॉप, जस्ट स्टॉप कोई काम अभी अभी कंप्लीट किया है तो आप उसके लिए पास्ट भी लगा सकते हो और पास्ट, प्रेजेंट परफेक्ट भी लगा सकते हो। तो इसके साथ जो है इसने प्रेजेंट परफेक्ट लगाया है, हैज़ जस्ट स्टॉप्ड, क्योंकि प्रेजेंट की बात चल रही थी तो प्रेजेंट ही लगा दिया इसने, हैज़ जस्ट स्टॉप्ड हमारे पास थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट आ जाएगा। Choose the correct meaning of the underlined idiom. अब ईडियम दिया है jump the queue, he is friendly to the minister, minister के साथ क्या था, फ्रेंडली था वह। He jump the queue and got promotion. अब उसने ऐसा नहीं है कि सच में उस लाइन को जंप कर लिया और प्रमोशन मिल गया। इसमें जैसे कि हम कहते हैं ना कि ईडियम जो होते हैं मुहावरे हैं, तो मुहावरों के अकॉर्डिंग उसका मीनिंग हमें निकालना है। तो रिप्लेस समथिंग, किसी चीज़ को रिप्लेस किया है क्या? नहीं। हॉपिंग का मतलब सच में ही इसका एक जंपिंग का एक सिनोनिम हो गया हॉपिंग, कूदना। ब्लेम समबडी, किसी को ब्लेम करना। Get something out of turn, ठीक है, कोई चीज़ जो है वो आउट ऑफ टर्न मिल जाए हमें। एक तो आप सीधे सीधे जा रहे हो लाइन में, ठीक है, एक क्या है कि आपने क्या कर लिया, यू टर्न ले लिया और आप जो है उस चीज़ से पूरा कट ऑफ लेकर के आगे चले गए, ठीक है, शॉर्टकट ले लिया आपने, तो ये शॉर्टकट ठीक है, get something out of turn, ठीक है। चलिए आउट ऑफ टर्न, अब इसमें ये चीज़ मान लीजिए कि आउट ऑफ टर्न जा रहा था लेकिन वो सीधे सीधे चला गया जंप मार के, कैसे भी समझ लीजिए, ठीक है। तो फोर्थ ऑप्शन करेक्ट रहेगा। Select the correct preposition to the to fill in the blank. अब देखो प्रेपोजिशन का ये सेकंड क्वेश्चन आ रहा है, तो प्रेपोजिशन भी आपको बहुत अच्छे से करनी पड़ेगी। बड़ा फेवरेट सा टॉपिक है ये HTET का। ही ब्रोक द जग, अब उसने ब्रोक कर दिया, तोड़ दिया जग को, डैश अ हंड्रेड पीसीस, कई सारे यानी कि सौ टुकड़ों में, ठीक है। तो ब्रोक इनटू हम लेकर के चलेंगे, ब्रोक इनटू, ठीक है। तो ये एक आपको जो प्रेपोजिशन के साथ पर्टिकुलर, जो वर्ब्स के साथ पर्टिकुलर प्रेपोजिशन यूज होती हैं वो आप एक बार याद कर लेंगे, तो अगर आपने दस बार भी उसको पढ़ लिया तो टिप्स पे याद हो जाएंगी आपको, कोई प्रॉब्लम नहीं आएंगी। Select the correct infinitive form of the given sentences. Infinitive के ऊपर भी बहुत सारी वीडियोस मैंने बनाई हैं, इतना इजीली एक्सप्लेन किया हुआ है, अगर आप एक बार पढ़ोगे, देखोगे, समझ लोगे तो आपको इजीली समझ आ जाएगा। आप एक बार विजिट जरूर करना, ठीक है, प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। सीइंग is believing, देखना ही बिलीव करना है, यानी कि कहते हैं ना कि कब आपको बिलीव होता है, कोई चीज़ आप देख लेते हो तब आपको बिलीव होता है। तो ये भी क्या है, एक इन्फिनेटिव की फॉर्म है, सीइंग दोनों में ही I N G I N G use किया गया है हमारे पास, ठीक है। और यहाँ पे मैंने जब आपको करवाए हैं इन्फिनेटिव्स, वहाँ पे मैंने बिल्कुल क्लियरली बताया है कि आप इनको क्या कर सकते हो, टू प्लस फर्स्ट फॉर्म के साथ, यानी कि टू प्लस इन्फिनेटिव के साथ इसको रिप्लेस कर सकते हो। तो क्या रहेगा, दोनों ही फॉर्म्स को करना पड़ेगा फिर। To see is to believe, जो देखते हो उसी पे बिलीव करते हैं, तो इसलिए हमारे पास क्या आएगा, to see is to believe, ज़्यादा जाने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। Select the correct sentence form, tense form. तो टेंस फॉर्म दोबारा से हमारे पास एक और टेंस का हमारे पास क्वेश्चन मिल रहा है। The car belong to my mother, she use it today to take Tom to the dentist. अब देखो दोनों में ही आ, आ, हमारे पास क्या है, प्रेजेंट में जाना चाहिए कि क्योंकि इसमें हैबिट के बारे में बताया है, या तो आप उसको प्रेजेंट लेके चलिए या पास्ट हैबिट को लेकर के चलिए कि कार जो है मेरी मदर से बिलोंग करती है या करती थी, और वो जो है टुडे आ गया तो टुडे के अकॉर्डिंग हमारे पास अब हमने क्या लेना पड़ेगा, प्रेजेंट लेना पड़ेगा। अगर टुडे नहीं होता तो इसमें आप दोनों सेंटेंसेस को प्रेफर कर सकते थे कि पास्ट लेना है कि प्रेजेंट लेना है, डिपेंड करता आपके ऑप्शंस पे। तो बिलोंग्ड तो नहीं जाएगा, फिर हम बिलोंग्ड को तो निकाल ही देते हैं क्योंकि प्रेजेंट की बात कर रहा है। अब दूसरी बात क्या, द कार एक है, सिंगुलर है, तो बिलोंग के साथ क्या आता है, एस आता है, तो बिलोंग्स आ जाएगा। The car belongs to my mother, she is using. अब उसमें क्या हो गया कि आज वह यूज़ कर रही है इसे to take Tom to the dentist, Tom को डेंटिस्ट के पास ले जाने के लिए। तो ये हमारे पास इसके 15 क्वेश्चन थे, ठीक है, जो 46 से लेकर के 60 तक हमने कंप्लीट किए हैं। तो इसी तरीके से बाकी के सारे कॉमन पोर्शन भी हम करेंगे। आज से स्टार्ट कर दिया है तो ऑब्वियसली आगे भी मैं कंटिन्यू करूँगी। थोड़ा हेल्थ इशू रहता है तो किसी दिन स्किप हो जाए तो please don't worry and excuse me. तो इसी तरीके से और भी अपडेट्स के लिए हमारे चैनल के साथ आप बने रहिएगा। Thank you very much.